SSE CGL Tier 2 Strategy Hello my dear students, SSE के CGL के लिए आप आपके पास approximately 20 days का टाइम है तो इन 20 days में आपने क्या स्टाइजी रखनी है और SSE CGL Tier 2 का क्या स्लेबस है प्रॉपर स्टाइजी जो है मैं आज आपके साथ डिसकस करूँगा और Bright Academy चंडीगण में special 100% free of cost जो है SSE CGL Tier 2 का batch भी हम start कर रहे है उसके बारे में end में बात करेंगे तो सबसे पहले हम बात करें SSE CGL Tier 2 के syllabus की तो जो new pattern जो first time हो रहा है इसमें जो paper 1 है इसमें session 1 में 2 घंटे 15 मिन्ट का आपके पास time है 2 घंटे 15 मिन्ट में section 1 में आएगा mathematics 30 question and 30 question reasoning के 90-90 marks के और इसके लिए मिलेगा आपको 60 मिन्ट मतलब math and reasoning के 60 question को करने के लिए आपके पास 60 मिन्ट है section 2 में English आएगी और general awareness आएगा English के 45 question 135 मिनिट के general awareness के 25 question 75 मिनिट में इसके लिए भी आपके पास एक घंटा मिलेगा हलाकि यह एक गंटा sufficient है लेकिन यह एक गंटा ग्रम mathematics reasoning के accordingly देखें तो यह time जो है वो कम है लेकिन यह सब के लिए उसके पास section 3 है computer knowledge 20 और 60 और यह 50 मिनिट का यह qualifying है उसके बाद जो आपका session 2 data entry यह अलग paper होगा यह paper मुझे लगता है कि सारा एक ही shift में हो जाएगा और यह जो है यह qualifying होगा इसके लिए 15 मिनिट का time मिलेगा तो हमारे पास अब जो में चार portion जो बचे है that is math reasoning gk and english computer तो qualifying हो गया और आपका जो है यह data entry speed वाला जो typing वाला यह भी qualifying हो गया बाकी paper 2 & 3 तो statistics और general studies finance and economics सबके लिए नहीं होता अब अगर हम वेटेज की बात करें तो अगर हम वेटेज की बात करें तो प्री में तो सबके लिए equal weightage ती यहां क्या है कि जो reasoning और math की जो weightage है अगर हम 100% weightage के accordingly मानके चलें तो reasoning और math की जो weightage बनती है 23-23% आपके English की सबसे जारा weightage है 35% और जो general awareness की weightage बनती है 19% तो यह total हो गया आपका 100% तो अब stat जी क्या होनी क्या है देखिए आपने pre-qualify किया है आपने एक बर पहले पढ़ा हुआ है it means कि आपको आता है लेकिन अब 20 दिन में हमने कौन-कौन से topic math रिजनी जी के और English में करके जाने है so that की हमारा maximum score है क्योंकि आपको पता है approximately सारे तीन लाग जो है लोग जो है वो pre-qualify किये it means कि अब competition जो है वो ज्यादा होगा क्योंकि इन सारे तीन लाग में से 35-35,000 students जो है वो पास करने है तो strategy हम सब्जेक्ट वाई start करेंगे तो माइडर स्टूडेंस सबसे पहले आगी strategy आपकी reasoning के पार्ट के लिए जिसकी weight is approximately 23% तो हम मान के चलेंगे यह आपने पहले देखो blood relation, coding, decoding यह सारे chapter आपने कियो है इन पे आपने कम time लगाना इस stage पे जो 15-20 दिन का time आपके पास बचा है उसमें आपने एक तो non-verbal reasoning जो है जिसमें main focus आपका paper cutting, paper folding, cubes, counting of figures, main square, triangles वगएरा यह व पहली बार जो है वो tier 2 हो रहा है तो क्या हमें puzzles करके जानी है तो विल्कुल क्योंकि आप इसको difficult कैसे बनाएंगे जैसे bank का mains का paper होता है तो आपको sitting arrangement और puzzle के question है थोड़े difficult level वाले आज तक स्सी में easy question आते रहे प्री में लेकिन यहां पर आपने sitting arrangement और puzzle मैं यह नहीं कहता कि आप SBI PO के level के करके जाओ लेकिन आपने जो पहले जो प्री में आपने strategy बनाई थी यह sitting arrangement करते रहे तो उससे difficult level जो है आपने practice करके चलना है और साथ में critical reasoning यह assumption argument course of action यह आपने सारे करके जाने है और एक arithmetic reasoning वाला chapter होता है आरे सब्सक्राइब की बुक में भी दे रखा है जिसमें आपने देखा उस type के question जैसे तीतर के दो आगे तीतर तीतर के दो पीछे तीतर बोलो कितने तीतर इस type के question है एक person जो किसी के साथ छे लोगों के साथ handshake कर रहा है तो उसको बताओ totally कितने handshake हुए इस type के questions है उसके पे आप दो या तीन question जो expect कर सकते हैं तो यह आपने जो मेरी हिसाब से जो मेरा experience 20-22 साल का है उसके हिसाब से आपको यह chapters तो बिलकूल अच्छे से करके जाने है और बाकी कोई अगर आपका chapter week है मानलो आपको series नहीं आती है आपको blood relation नहीं आता तो उसकी तो obviously आपने जो ए है यह होगे आपका reasoning का अब आगी हमारी English की strategy अब English में आपने comprehension, close test, selonim, intonim, आपके fill in the blacks बेटा इस stage पे आके आप जो है language में vocabulary को जो 15-20 दिन में improve नहीं कर पाऊगे तो जो चीज़े आप इस stage पे आके improve कर सकते हो उनके उपर जादा focus करना है वो क्या है one word solution यह याद करने है, idioms and phrases यह याद करने वाली है, active passive and narration एक limited size का scope रहता है, slavers से है, तो इसके सारे rules आप learn करके जाओ, इसकी practice करके जाओ, अगर दो-दो question यहाँ से आते हैं, तो आपके यह सारे नंबर पक्तियों, sentence re-arrangement के जो rules होते हैं, उनको proper से करके जाना है, और जो उसके बाद अगर आपके बाद टाइम है, जो grammar के जो rules है, article हो गया, prep position हो गया, phrases हो गया, यह सारे आप करके जा सकते हो, लेकिन इस stage पे आपको बोलू कि आप जो है, इनको रटे मारते हो, उसका कोई फाइदा नहीं है, तो इस stage पे आपने जाके यह सारी चीजों के उपर English में focus करना है, उसक के चैप्टर के आपने अच्छे से practice करनी है, algebra हो गया, आपका trigonometry होगी, geometry होगी और number system, और time distance and train, यह पांच यह जो चैप्टर है, आपको बताएं कि यहां से questions आ सकते हैं, तो mensuration हो गया, time and work, simple interest and compositives, percentage, ratio, आपका trigonometry, geometry, algebra, number system, time and distance and train, profit loss, algebra, average, partnership and missliness, एजी जवरा का जो चै class में आप यह नहीं कह सकते हैं कि एक particular चीज़ों को ही आप करके जा सकते हो, लेकिन यह है कि trigonometry, geometry, algebra, mensuration, time and work, data integration के उपर आप अच्छे से करोगे, तो यह जो दस बारा question जो उसमें से आएंगे, वह आप अच्छे से attempt कर पाऊगे, क्योंकि यहां पर tier 2 का level जो है थोड़ा स history, यह सब चीज़ें नहीं कर पाऊगे, stage पे जाके, क्योंकि उसको improve करने में time भी जाला लगता है, पंडे में जाला time लगता है, तो आपने में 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 जो है, क्योंकि हम expect करके चल सकते हैं, यह में जो है, जो है अच्छे से 6 मिने का करके चलना है, अगर आप हमारे साथ पह करने की जूटनी है, इसके लाबा कुछ भी करने की जूटनी है, इसके लाबा अगर आपने कुछ करना है, तो quality कर सकते हैं और history में modern और medieval जो है वो कर सकते हैं, अब जोग्राफी आप करना चाते हैं, सारी आप science पढ़ना चाते हैं, वो तो आपके उपर depend करता है, अगर आपको अमालूब आपको लगता है कि मेरा math रीजिन जो पहले से बहुत अच्छे से तयार, फिर आप time लगा स सकते हो, otherwise मेरे हिसाब से जो 20 दिन का जो आपके बाद strategy है, उसमें यही है कि आपको current for quality और history के लावा जाना कुछ पढ़के नहीं जाना चाहिए, अगर बाकी आपके आपके थोड़ा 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 time है, तो एक गंटा आप पर सकते हो, पर इस stage पर आके जाके आपको 10 से 12 घंटे डेली पढ़ना है, या उससे भी ज्यादा पढ़ना है, तो आपका तीर टू में अच्छा score है, अगर हम बात करें कि ब्राइट कडिमी में कोई free classes है, तो 100 cents free of course टीर टू का बैच जो है ब्राइट कडिमी में स्टार्ट हो रहा है चंडिगड में, special 15 days का बैच है, तेरा फर्मी को स्टार्ट हो रहा है, सुवा 9 से 12 इसके टाइमिंग होगी, डेली 3 घंटे क्लास लगेगी, सारे नोट्स आपको मिलेंगे, best quality की मैं आपको assurance देता हूँ, और ये जो स्टार्ट हो रहा है, free coachings SSCGL tier 2 की, ये और ये my dear student, bright academic चंडिगड में, ये इसका हमारा phone number और WhatsApp number है, अगर आप register करना चाते हैं, तो जो है, यहाँ पर visit कर सकते हैं, phone पर पहले register कराके, उस दिन भी visit कर सकते हैं, phone number है 9988442200, I hope जो है SSC CGL की, जो ही मैंने आपको strategy बताई, आपको पसंद आई होगी, और CGL का mains का badge, जो बच्चे में लगाना चाते है, free of cost है, अगर आ outsider है, bright academic student नहीं भी है, तो भी free of cost है, तो आप जुरूर आईए, Monday से यह best start कीजिए, और अपना SSC CGL का जो clear करना है, जो सपना है, वो पूरा कीजिए, और अच्छी सी job लगिए, so thank you very much, God bless you all.